नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूं Bharat 24 पर। मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा। वक्त dahaad का है, लेकिन dahaad में चर्चा की शुरुआत दिल्ली की सियासत और इसके साथ ही स्वाति मालीवाल और अरविंद केजरीवाल और उसमें बीजेपी की भूमिका वाले मुद्दे पर करेंगे। स्वाति मालीवाल केस में मारपीट के आरोपी बिभव कुमार को 4 दिन की ज्यूडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया। दूसरी तरफ स्वाति मालीवाल ने अपने आरोपों को एक बार फिर से दोहराया। स्वाति के आरोपों से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी मुश्किल में नजर आ रहे हैं। स्वाति ने एक न्यूज एजेंसी को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि जिस समय सीएम आवास में उनके साथ मारपीट की गई, उस समय अरविंद केजरीवाल भी सीएम आवास में मौजूद थे। स्वाति मालीवाल नार्को टेस्ट का सामना करने के लिए भी तैयार हैं। तो दूसरी तरफ केजरीवाल को चुप्पी तोड़ने में 9 दिन का वक्त लग गया। ऐसी भी खबरें आ रही हैं कि सीएम आवास के सीसीटीवी फुटेज नहीं मिल रहे। आखिर क्या छिपाने की कोशिश हो रही है क्या? क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि मुख्यमंत्री आवास का जो सीसीटीवी है वो काम ही नहीं कर रहा हो। जाहिर है कि ऐसे बहुत सारे अनसुलझे सवाल हैं, लेकिन इसमें वार पलटवार का सिलसिला भी जारी है।
मैं 13 मई को सुबह 9 बजे के करीब अरविंद केजरीवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी। मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्राइंग रूम में बिठवाया और बताया कि अरविंद जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। इतने में बिभव कुमार जो कि उनके पीएस थे, वो वहाँ पे धनधनाते हुए आते हैं और मैंने उनको बोला भी कि भाई क्या हो गया, मतलब अरविंद जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया। तो इतना मैंने बोला और इतने में ही उन्होंने हाथ छोड़ दिया। उन्होंने मुझे 7-8 थप्पड़ पूरी ज़ोर से मारे। तो जब मैंने उन्हें पुश करने की कोशिश करी तो उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया और मुझे नीचे घसीट दिया। उसमें मेरा सर भी जो वो सेंटर टेबल है उस पे जाके टकराया। मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के हेल्प मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया।
कुछ सवालों का जिक्र और उसके बाद मेहमानों से आपका तारुफ करवाऊंगी। सबसे पहला सवाल जिस पर आज dahaad में करेंगे चर्चा वो ये कि चुनावी वक्त पर स्वाति मालीवाल केस में क्या फंस गए हैं अरविंद केजरीवाल? मालीवाल मामले से केजरीवाल के महिला वोट बैंक पर क्या असर होगा? मालीवाल मारपीट केस में केजरीवाल को चुप्पी तोड़ने में 9 दिन का वक्त क्यों लग गया? स्वाति नार्को टेस्ट के लिए तैयार, लेकिन दिल्ली सरकार किसको बचा रही है? और सीएम आवास के सीसीटीवी फुटेज आखिर किसने गायब करा दिए हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि ये जांच को प्रभावित करने की पूरी संभावना बरकरार रखता है।